Hello guys, this is Surendra Kumar. स्वागत है आपका Avyan IAS क्लासेस में। सभी बच्चे जो रोज़ाना हमारे साथ क्लास करते हैं उन सभी से अनुरोध, आप जल्दी से आएँ और हमारी जो क्लास है हम उसको स्टार्ट करते हैं। गुड मॉर्निंग अदिति बच्चे, तनिष्का गुड मॉर्निंग दोस्त, Pooja ji very good morning, Maithili good morning बेटा जी, सभी बच्चों को गुड मॉर्निंग, शुभ प्रभात, नमस्ते। आप जल्दी से आ जाइए और हमारी जो क्लास है हम उसको स्टार्ट करते हैं भाई। कैसे हैं आप सब? ठीक है भाई, पढ़ाई हो रही है आपकी? <clears throat> लास्ट लेक्चर्स में जो बच्चे नहीं थे उन्होंने घर पे जाके I hope lecture देखा होगा। वेरी इंपॉर्टेंट लेक्चर था, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर था। Definition of money bill, expenditure, charge upon expenditure made by, I hope ये सबको क्लियर हो गया होगा। साधना जी गुड मॉर्निंग। तो अगर किसी को कोई डाउट है लास्ट क्लास का तो वो आप मुझे बता दीजिए, हम उसको एक्सप्लेन कर लेंगे, और नहीं है तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने से पहले <clears throat> सभी बच्चों को चार लाइनें, और ये कुछ कुछ आप सीखते रहिए, है ना, कुछ कुछ पढ़ते रहिए। लिटरेचर बहुत ज़रूरी है आपकी ज़िंदगी में ना। साहित्य आपको एनर्जी देता है, है ना, ये आपको एनर्जी प्रोवाइड करता है, ये आपके लिए सोर्स ऑफ एनर्जी, मोटिवेशन काम करता है। तो थोड़ा आप खुद कोशिश करो लिखने का भी और दूसरों का पढ़ने का भी, है ना। तो शिव मंगलम सिंह साहब की <clears throat> ये चार पंक्तियां हैं और सबने सुनी होंगी ये आपने, ऐसा कोई है नहीं व्यक्ति। और ये जो चार पंक्तियां हैं ये अक्सर आपने सुना होगा हमारे भूतपूर्व प्रधानमंत्री महोदय जी, राष्ट्रभक्त, और मतलब कि जितनी तारीफ़ करें उनकी शायद कम ही होगी, अटल बिहारी वाजपेयी साहब। तो ये अक्सर उन ये चार पंक्तियों को जहाँ पे वो जाते थे <clears throat> बोलते थे, क्या हार में क्या जीत में, किंचित नहीं भयभीत में, संघर्ष पथ पर जो मिले यह भी सही वह भी सही। तो मतलब सारे बच्चे जानते ही हैं। तो it is not a matter of winning और लूजिंग, ये हारने का और जीतने का कोई है ही नहीं मैटर। आपको काम क्या करना है, अपनी पूरी मेहनत करनी है, पूरी शिद्दत से आपको अपनी जितनी आपकी क्षमता है, अपनी शरीर की और अपनी दिमाग की, यानी फिजिकल और मेंटल जो भी आपके पास कैपेसिटी ऊपर वाले ने दी है, भगवान ने जो भी स्ट्रेंथ आपको दी है, सोचने समझने की, काम करने की जो ताकत दी है आपको, उसका हंड्रेड परसेंट यूज करिए। इष्टतम इस्तेमाल उसका होना चाहिए, मैक्सिमम यूज उसका होना चाहिए। उसके बाद डिसाइड किया जाएगा कि आपको क्या मिला क्या नहीं मिला। लेकिन आपने अगर हंड्रेड परसेंट ही अपना नहीं दिया, अपनी तरफ से जितनी आप मेहनत कर सकते थे, जितनी आपकी पोटेंशियल थी वो इस्तेमाल ही नहीं करी, तो फिर आ, मुश्किल है कुछ कहना कि आ, आपको क्या मिला क्या नहीं मिला। लेकिन हाँ, इतना पक्का है जो हंड्रेड परसेंट देता है ना किसी काम में, वो कभी डिफीट नहीं खाता। हंड्रेड परसेंट जो अपना देता है, पूरी क्षमता के साथ किसी काम को करता है, उसे हार का मौका, हार का मुंह देखने का आ, मौका ही नहीं मिलता। वो कभी हार नहीं देखता, वो हमेशा ही जीतता है। तो ये सारे बच्चे याद रखेंगे। अब किसी को कोई डाउट, कोई क्लियर कुछ, कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं। तानिया गुड मॉर्निंग दोस्त, अगर किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो पूछ सकते हैं, अदरवाइज आपको ये थोड़ा लाइन और इन्हीं को याद रखना है, आपको हंड्रेड परसेंट देना है। क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा वो बाद की बात है। अभी आपको पूरा अपना जितनी आपकी ताकत है, चाहे वो मानसिक या शारीरिक है ना, दोनों का ही इस्तेमाल आपको क्या है इसके अंदर करना है। I hope ये क्लियर हो गया होगा सारे बच्चों को। हम आगे बढ़े भाई, किसी को कोई डाउट है लास्ट क्लासेस में? डेफिनेशन ऑफ मनी बिल सबको पता है, आंसर करिए थोड़ा जल्दी। अगर क्लियर है तो आंसर करिए, और नहीं है तो भी मुझे बताइए कि कहाँ से मुझे बताना है, आपको रिपीट करना है। अदरवाइज हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल से। थोड़ा जल्दी, आपके आंसर्स नहीं आ रहे भाई, मेरी आवाज़ आ रही है सब बच्चों को? थोड़ा जल्दी, आपके आंसर्स नहीं आ रहे। चलिए, मुझे लगता है कि सारे बच्चों को ये सब क्लियर है, दैट्स वाई वो आंसर नहीं करते हैं, कर रहे हैं, और हम आगे बढ़ते हैं भाई। ये लीजिए, दैट इज़ आर्टिकल 113। हम बात करेंगे आज नेक्स्ट आर्टिकल से। कल हमने 112 आर्टिकल में हमने पढ़ा था किसके बारे में, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बारे में, यानी वार्षिक वित्तीय विवरण के बारे में हमने इसमें बात करी थी। और वार्षिक वित्तीय विवरण या जिसको हम दूसरे शब्दों में बजट कहते हैं, है ना, वो हमने कल डिस्कस कर लिया था।
और हमने असेंट टू बिल्स भी अच्छे से कर लिया था, आर्टिकल 111 ये भी हमने अच्छे से किया था, और 110 दैट इज़ मनी बिल वो भी हमने बहुत शानदार तरीके से किया था। और मुझे लगता है कि सारे बच्चों को वो क्लियर होगा, और अगर क्लियर है तो आपके दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन तो बड़े एकदम क्लियर मान लीजिए हो जाएंगे। अभिषेक जी गुड मॉर्निंग, स्वागत आपका। चलिए नाउ हम स्टार्ट कर रहे हैं भाई आर्टिकल 113 से, यानी 113 आर्टिकल हम पढ़ेंगे। 113 आर्टिकल्स को आज हम इसको देखेंगे। और उसके बाद में अभी के आर्टिकल्स थोड़े से आपके लिए क्या है, थोड़े से आ, मुश्किल लगेंगे, है ना, और मतलब थोड़ा अटेंशन ज़्यादा देना है आज। मैं भी थोड़ा मेरी स्पीड है उसको कम करूँगा, तो आपको अटेंशन ज़्यादा देना, जहाँ पे आपको ना क्लियरिटी हो वहाँ पे आप मेरे से पूछेंगे, राइट। चलिए <clears throat> देखिए क्या है article exactly, basically procedure in parliament with respect to estimates. अब जो एस्टिमेट्स होते हैं, जो अनुमानित जितने भी आपकी डिमांड्स होती हैं, है ना, तो वो कैसे पास होती हैं, वो कैसे क्या है, वो जो जितनी भी डिमांड्स होती हैं वो कैसे क्रिएट करी जाती हैं, है ना, तो इसकी प्रक्रिया क्या है उसके बारे में है आर्टिकल्स। फॉर एग्जाम्पल आप किसी मिनिस्ट्री के मिनिस्टर्स हैं और उस मिनिस्ट्री में क्या है, हमारे यहाँ पे अगर हम बात करेंगे भारत सरकार में तो अभी क्या है, चौवन पचपन मिनिस्ट्री हैं, है कि नहीं, फिफ्टी फोर और फिफ्टी फाइव मिनिस्ट्री हैं। अब ये जो मिनिस्ट्री हैं, इन हर मिनिस्ट्रीज के अंदर अंदर क्या है, अलग अलग डिपार्टमेंट में, किसी में बीस डिपार्टमेंट, किसी में पंद्रह डिपार्टमेंट, किसी में चौबीस डिपार्टमेंट, इस तरह से अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं। और इन अलग अलग डिपार्टमेंट्स की हमेशा क्या होती है, मांग होती है, इनकी ज़रूरतें होती हैं, है ना, ऑफिस की ज़रूरतें होती हैं, कुछ स्कीम्स हैं उनको पूरा करना होता है। तो इन सभी की जो ज़रूरतें हैं वो फाइनेंस मिनिस्टर पूरा करता है at the time of budget. जब बजट आता है, बजट सेशन जब आता है, राइट, तो उसमें क्या है, ये उनसे मांगते हैं, ठीक है कि नहीं। और अब लोकसभा जो है, हाउस ऑफ पीपल, आप ध्यान रखेंगे जितनी भी ग्रांट्स हैं वो सभी कौन प्रोवाइड करता है, लोकसभा प्रोवाइड करती है। और ये किसके थ्रू करी जाती है, by the with the help of president of India. राष्ट्रपति महोदय के समक्ष इनको रखा जाता है। राष्ट्रपति महोदय क्या करते हैं, इसको दिलवाते हैं पैसे। अंडरस्टैंड और नॉट? जैसे अगर आपको पापा से पैसे मांगने होते हैं तो कौन दिलवाता है आपको, मम्मी दिलवाती है ना। तो वैसे ही यहाँ पे क्या है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है इसको पैसे को दिलवाते हैं। तो ये किसके फॉर्म में होती है, तो ध्यान रखें आप, वन बाय वन एक एक लाइन एक एक बच्चे को पता होनी चाहिए। So much of the estimates as related to expenditure charge upon. कल भी बताया था सारे बच्चों को, फिर से मैं रिपीट कर देता हूं। जितनी भी एक्सपेंडिचर चार्ज अपॉन होता है, है ना, कल मैंने रिपीट किया था, आज और अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा। जितनी भी एक्सपेंडिचर होते हैं, जितने भी expenditure that is charge upon on consolidated fund of India, यानी भारत सरकार की जो समेकित निधि होती है।
संचित निधि हम इसको कई बार कहते हैं। तो उस निधि पे, उस पैसे पे, उस फंड पे जितने भी जितने भी खर्चे, जितने भी एक्सपेंडिचर है ना, एक्सपेंसेस जो चार्ज अपन होते हैं, जो भारित होते हैं, उनके मामले में क्या कहता है? उनके मामले में ये कह रहा है consolidated fund of India not be submitted to the vote in the parliament, यानी इस पे क्या नहीं होगा, वोटिंग नहीं होगा। कल भी हमने बताया था जितनी भी expenditure charge upon on consolidated fund of India, जिसमें क्या शामिल है, जिसमें आपको बताया था हमने प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का पेमेंट है, उनके एमोल्यूमेंट्स हैं, उनके प्रिविलेजेस हैं, वो सब वहां से दिए जाते हैं। वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया या chairman of council of state या राज्यसभा के सभापति जिनको हम कहते हैं, deputy chairman, speaker of Lok Sabha, deputy speaker of Lok Sabha. इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के जितने भी जजेस हैं उनकी पेमेंट, पेंशन, अलाउंसेस। इसके अलावा हाई कोर्ट के जजेस हैं उनकी पेंशन यहाँ से दी जाएगी। फेडरल कोर्ट्स के जितने भी जजेस हुआ करते थे उन सब की क्या है, पेमेंट इधर से दी जाएगी। सीएजी की पेमेंट यहाँ से दी जाएगी। इसके अलावा जितने भी जितने भी कोई आपका इंटरेस्ट बन रहा है, कोई फंड सिंकेज हो रहा है, ये सब कहाँ से दिए जाएंगे? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से दिए जाएंगे। यानी कि ये जब यहाँ से दिए जाएंगे तो इस पर क्या नहीं होगी, वोटिंग नहीं होगी। हमने कल भी बताया था आपको, क्योंकि ये इस पे भारत है, कोई पेमेंट करनी है तो उस पे भारत है, उसकी देता है वो इसके ऊपर भारत है जो उसको देनी देनी है, तो इस पे क्या है, किसी तरह का कोई वोटिंग नहीं होगा, लेकिन बातचीत हो सकती है, डिस्कशन हो सकता है। तो ध्यान रखें आपको, but nothing in this clause shall be construed as preventing the discussion in either house of parliament of any of these estimates. मतलब इसका आर्टिकल का कोई भी प्रोविजन उस पर चर्चा करने से इसको नहीं रोकेगा। यानी जितने भी संसद के अंदर सदस्य हैं, लोकसभा के अंदर स्पेशली, वो क्या कर सकते हैं, इसमें बातचीत कर सकते हैं, लेकिन इसमें वोटिंग नहीं होती, ना ही इस पे किसी तरह की कोई कमी की जाती है, कोई कट नहीं किया जाता। आर्टिकल 113 का, आर्टिकल 113 का पहला आपको पॉइंट समझ में आया कि नहीं आया? सारे बच्चे जल्दी बताइए, आपको क्लियर है ये? ये कल भी रिपीट हुआ था, परसों भी हमने रिपीट किया था, जल्दी बताइए अगर क्लियर है तो आगे बढ़े हम लोग। बहुत आराम आराम से आपको चलना है, कोई जल्दबाजी नहीं, एक एक चीज समझ समझ करके चलनी है। बताइए जल्दी से अगर आपको क्लियर है तो आंसर करिए जल्दी से।
आपके आंसर्स नहीं आ रहे भाई, सारे बच्चे आंसर करिए जल्दी। <clears throat> साधना का यस आ गया है और बाकी बच्चों का यस नहीं आया है, और जब तक यस नहीं आएगा तब तक <clears throat> हम आगे नहीं बढ़ेंगे। अभी जल्दी आंसर करें भाई, अगर क्लियर है तो। आई होप ये क्लियर होगा आपको सारे बच्चों को, हम आगे बढ़ें। चलिए भाई, अदिति, तनिष्का, पूजा, ऋतु, मैत्री और अभिषेक, सबको क्लियर है ये? तानिया, सारे बच्चों को क्लियर है? जल्दी बताइए अगर क्लियर है तो। चलो मैं वापस से इसको एक बार रिपीट करता हूँ। जितने भी expenditure charge upon consolidated fund of India, उनके ऊपर वोटिंग नहीं होती है, राइट। लेकिन उनके ऊपर चर्चा की जा सकती है, उनके ऊपर डायलॉग हो सकता है, डिस्कशन हो सकता है, राइट। <clears throat> बेटा जी मैं अपने वे में समझा रहा था, देखो इधर तानिया, मैं वापस से मैं रिपीट कर देता हूँ। भारत सरकार के तीन पॉकेट जिसमें मैंने बताए थे आपको, पहला पॉकेट है जिसमें सारा पैसा आता है, है ना, उसी को संचित निधि कहते हैं, समेकित निधि कहते हैं, है ना, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया कहते हैं। और कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के ऊपर जितना भी पैसा, जितना भी व्यय भारित होता है, यानी चार्ज अपॉन जितने भी एक्सपेंडिचर्स होते हैं उन पर वोटिंग नहीं होती। अंडरस्टैंड और नॉट? वोटिंग नहीं होती का मतलब क्या है? सीधा मतलब जो सदस्य हैं जाकर के वो वहां पे कोई मत भिन्नता नहीं होती, यानी सबको एक मत होना पड़ता है, यानी वो सबके सब पेमेंट जो है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से जाएगा ही जाएगा। यानी कि राष्ट्रपति की अगर पेमेंट करनी है, अगर वो पाँच लाख रुपए राष्ट्रपति को दी जा रही है अभी, तो उस पर क्या कुछ बातचीत नहीं होगी, है ना, कोई वोटिंग नहीं होगी कि भाई ये पाँच लाख रुपए ज़्यादा तो नहीं है, है ना। ऐसे बहुत सारे लोगों को लगेगा कि पाँच लाख रुपए तो बहुत ज़्यादा है, इतनी पेमेंट नहीं होनी चाहिए इनकी ना, तो इसको कम करो, साढ़े चार लाख दो उनको। ऐसे नहीं होता है, है ना, उसमें पक्ष और विपक्ष का कुछ नहीं होता है। तो ये जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन हेड्स होते हैं सबकी पेमेंट जो है वो क्या है, उस पर कोई वोट वोट नहीं होता है, है कि नहीं। बातचीत हो सकती है कि कम है या ज़्यादा है, है ना, तो ऑब्वियसली बात है कमी तो नहीं की जाएगी, उसको बढ़ाया ही जा सकता है। अंडरस्टैंड नॉट? उनकी गरिमा के हिसाब से, उनकी डिग्निटी के हिसाब से, हमारे देश के साइज के हिसाब से, क्योंकि वो हमारे देश का प्रतिनिधित्व करते हैं दुनिया में। और अगर उनके पास शान और शौकत दिखाई नहीं देगी, उनके उन, आप उनका ऑरा दिखाई नहीं देगा, तो हमारे यहाँ पे इन्वेस्टर्स कैसे आएंगे, हमारे बारे में लोग सोचेंगे कैसे, जब तक दसों हजार लोग उनके आसपास नजर नहीं आएंगे, समझ रहे नहीं, उनकी सिक्योरिटी आपको वो हाई लेवल की दिखाई नहीं देगी, तो उनका प्रभाव कैसे पड़ेगा दुनिया में कि भाई भारत में भी एक ऐसी डेमोक्रेसी, एक ऐसा लोकतंत्र है, वहां पे भी एक ऐसा शासक है ना। पहले का जो हम शासकों की बात करते हैं तो वो दिखना चाहिए। ऑल्दो अभी हम रिपब्लिक में हैं तो हमारे यहाँ पे जो प्रेसिडेंट है वो राजा नहीं है, वंशानुगत नहीं है, इलेक्टेड कैंडिडेट होते हैं। तो आपको कैसे उस उनका प्रभाव उनके ऊपर पड़ेगा, तो वो वैसे ही पड़ता है। तो इसलिए हो सकता है कि वो चर्चा कर सकते हैं कि भाई इनका पेमेंट जो है, इनकी सुख सुविधाएं हैं वो और बढ़ाई जाएं, क्योंकि कोई भी आएगा तो वो प्रभावित होगा हमारे देश से, समझ रहे नहीं? तो दैट्स वाई ये सब आ, हम करते हैं। तो कभी भी जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के ऊपर एक्सपेंडिचर चार्ज अपॉन होता है उस पर वोटिंग नहीं होती, बातचीत हो सकती है, डिस्कशन किया जा सकता है। Right Tanishka, is it clear now? तो <clears throat> हम आगे बढ़ते हैं। आई होप ये सारे बच्चों को क्लियर हो गया होगा। Now second, so much of said estimate as related to other expenditure shall be submitted in the form of demands. याद रखें, वेरी इंपॉर्टेंट। और अभी डिमांड फॉर ग्रांट्स की जब हम बात करेंगे, डिमांड फॉर ग्रांट्स की जब हम बात करेंगे तो उसमें क्या है, जितना भी एक्सपेंडिचर जो डिमांड फॉर ग्रांट के तौर पे का समक्ष रखा जाता है लोकसभा के या संसद के, of the house of the people, and the house of the people shall have power to assent or to refuse to the assents to any demands or to assent to any demands submitted to the to the reduction of the amounts or specific therein. तात्पर्य कहने का मतलब यह है, अब जो भी हमने कल भी बताया था एक्सपेंडिचर मेड बाय, जो समेकित निधि से भारत की कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से जो पैसा दिया जाएगा, खर्चा किया जाएगा, और वो खर्चा कैसा, डिमांड फॉर ग्रांट्स, राइट। कोई भी डिपार्टमेंट, कोई भी मिनिस्टर जब पैसा मांगेगा तो उसको कितना पैसा दिया जाएगा, इसके थ्रू, फाइनेंस मिनिस्टर्स के थ्रू। तो ये क्या है, ये लोकसभा डिसाइड करेगी, समझ रहे नहीं, house of the people decide करेगा। साथ ही साथ वो डिसाइड करने के साथ में एक चीज और है, इसमें क्या है, एग्जैक्ट जित, जितना पैसा उसने मांगा है वही पेमेंट उसको दिया जाएगा, या उसमें कोई कमी भी की जा सकती है, समझ रहे नहीं, यानी उसमें कट भी किया जा सकता है और कट किया जा सकता है। साथ ही साथ अब इस पे बहस तो होगी होगी, डिस्कशन तो होगा ही होगा, डिस्कशन के साथ साथ इस पे जरूरत अगर पड़ेगी तो वोटिंग भी हो सकती है। तो याद रखें, एक्सपेंडिचर चार्ज अपॉन, उस पर वोटिंग नहीं होती, सिर्फ बातचीत होती है, बहस हो सकती है। लेकिन डिमांड फॉर ग्रांट्स या expenditure made by consolidated fund of India से, तो उस पर चर्चा भी होगी और उस पर वोटिंग भी हो सकती है और उसमें कट भी किया जा सकता है। दस हजार करोड़ मांगे तो उसमें नौ हजार करोड़ दिए जा सकते हैं। ये पॉइंट क्लियर हुआ सारे बच्चों को? जल्दी बताइए। अगर ये सेकंड पॉइंट क्लियर हो गया है तो जल्दी बताइए। <clears throat> आंसर करिए जल्दी से, अगर ये क्लियर है तो सारे बच्चों को, और अगर नहीं है तो मैं रिपीट कर देता हूँ। एक एक पॉइंट सारे बच्चों को क्लियर होना चाहिए। बोलिए भाई जल्दी बताएं। आदित्य, तनिष्का, राज सिंह, सभी बच्चों को ये क्लियर है। मैथ्सरी बच्चे, विष्णु कुमार, अभिषेक जी और साधना, बाकी सब बच्चों को ये क्लियर है भाई? जल्दी बताइए थोड़ा फास्ट। बहुत बढ़िया, शाबाश। और जिन बच्चों ने वीडियो लाइक नहीं किया है कर दीजिए। चलिए लाइक लाइक जरूर करते रहे यहाँ पे ना। मैथ्स बहुत बढ़िया, अभिषेक गुड वन। नाउ <clears throat> अगला और अंतिम point, that is no demand for a grant shall be made except on the recommendation of the president. जितनी जितनी भी डिमांड्स होंगी वो बिना राष्ट्रपति की अनुशंसा के नहीं पास करी जाएंगी, नहीं रखी जाएंगी। ध्यान रखेंगे आप, राष्ट्रपति जब अनुशंसा करेंगे, राष्ट्रपति जब रिकमेंड करेंगे, तभी वो जितनी भी डिमांड्स होंगी वो क्या है, सभी की सभी रखी जाएंगी, उन पे चर्चा की जाएगी और उनको पास भी किया जाएगा। राष्ट्रपति को जब तक उनके बारे में जानकारी न होगी तब तक इस तरह की कोई डिमांड्स जो है वो नहीं रखी जाएगी लोकसभा में और ना ही उसको पास करा जाएगा। ये क्लियर है सारे बच्चों को कि नहीं? जल्दी बताइए। Third point, is it clear to all of you और नॉट? तो आर्टिकल 113 आई होप सारे बच्चों को क्लियर है। तो ये किसके बारे में? Procedure in the parliament, procedure in the parliament with respect to the estimates. जितने भी अनुमान हैं उनको कैसे, जो अनुमान इन द सेंस यानी जो आपके पैसे हैं जितने भी मांगे जाने, अनुमानित जितना भी खर्चा है वो कैसे पास करा जाएगा। चलिए बहुत ही बढ़िया, सारे बच्चों को क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं 114 आर्टिकल की तरफ, और ये वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। एक एक बच्चे को ये देखो, आप जब आप जब आप वो इकोनॉमी पढ़ेंगे, स्पेशली मैक्रो इकोनॉमी जब पढ़ रहे होंगे आप, राइट, तो वहां पे आपको बजट पढ़ाया जाएगा, है ना, उसमें सब कुछ बजट में पढ़ाया जाएगा। तो ये आर्टिकल्स फिर से आपको वहां पे पढ़ने, है ना, जो भी सर पढ़ाएंगे आपको इकोनॉमी वो वहां पे वापस से इसको पढ़ाएंगे। बजट आपका स्टार्ट कहाँ से हो रहा है आपको सारे बच्चों को पता होना चाहिए, आर्टिकल 109 से, समझ रहे हैं, वहीं से इसकी प्रक्रिया जो है शुरू हो रही है। और मनी बिल फिर 110 में पढ़ रहे हैं आप, उसके बाद असेंट टू बिल हटा दें तो ज़्यादा सही है। फिर 12 से पढ़ रहे हैं आप, 112 से क्या पढ़ रहे हैं आप?
<clears throat> बजट पढ़ रहे हैं, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट इसको पढ़ रहे हैं, तो ये वापस से फिर इकोनॉमी में पढ़ना है आपको, वहाँ पे भी आप सीखेंगे, तो इसलिए अभी से इसको क्लियर कर लो, है ना। ऑलमोस्ट सिलेबस ओवरलैपिंग है, इधर उधर काम आने वाला है हर जगह पे ये सारी चीज़ें। इसी कॉन्स्टिट्यूशन में आप जीएसटी पढ़ेंगे, इसी कॉन्स्टिट्यूशन में आपने बजट भी पढ़ लिया है, तो ऑलमोस्ट जो चीज़ें आपको फिर वापस से आपको मिलने वाली हैं, कुछ कुछ चीज़ें इकोनॉमी में मिलेंगी, कुछ अलग किसी पार्ट में मिलेंगी, तो पढ़ लीजिए सही से, ठीक है। नाउ एप्रोप्रिएशन बिल के बारे में बात करते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। एप्रोप्रिएशन बिल जो है हिंदी में बोलते हैं इसको विनियोग विधेयक। विनियोग विधेयक एक एक बच्चे को पता होना चाहिए, और कुछ कुछ की आपको हिंदी अच्छे से पता हो, सारे बच्चे थोड़ा ट्राई करें कि आपको कुछ ऐसे वर्ड्स हों जिनकी हिंदी पता हो, ज़्यादा सही है। अब विनियोग विधेयक जो एप्रोप्रिएशन बिल है ये क्या है भैया? जब तक ये पास नहीं होगा सरकार को पैसा नहीं मिलेगा, सीधी सिंपल सी बात मैं इतना कह सकता हूं आपको, है ना। तो देखो जरा, as soon as we after the grant have been made by house of the people there shall be introduce a bill to provide for the appropriation out of the consolidated fund of India of all monies required to meet. जैसे ही क्या होता है भाई, जितने भी ग्रांट्स जी, जो जितनी भी ग्रांट्स थी, है ना, डिमांड डिमांड फॉर ग्रांट जितनी भी थी, और वो अगर मान लेते हैं पास हो जाती हैं हाउस ऑफ द पीपल से, लोकसभा से अगर वो सारी पास हो जाती हैं, तो उसके तुरंत बाद एक बिल पास किया जाता है, इंट्रोड्यूस किया जाता है इन सबको पैसा प्रोवाइड करने के लिए, और इनको क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं appropriation of monies from consolidated fund of India. सारे बच्चों को इतना समझ लीजिए, जैसे ही क्या हुआ, जैसे ही डिमांड फॉर ग्रांट पास हुआ लोकसभा से, अब डिमांड फॉर ग्रांट जैसे ही पास हुआ तो अब क्या है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से उन ग्रांट्स को पेमेंट करने की जरूरत पड़ेगी, और वो पेमेंट जो है वो in the form of appropriation bill यानी विनियोग विधेयक के तौर पे पेश किया जाएगा। विनियोग का मतलब होता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकालना। किसके लिए निकालना पैसा? जो भी डिमांड फॉर ग्रांट्स थी उनको पूरा करने के लिए। Is it clear to all of you और नॉट? जल्दी बताइए अगर ये क्लियर है तो। तानिया गुड मॉर्निंग। अगर ये क्लियर है आपको बताइए एप्रोप्रिएशन बिल का पॉइंट नंबर वन सारे बच्चों को क्लियर है? जल्दी बताइए, अगर क्लियर है तो आंसर करिए थोड़ा फास्ट। अगर क्लियर है तो जल्दी बताएं भाई, और अगर नहीं है तो फिर से हम रिपीट करते हैं इसको। आंसर आंसर भाई आंसर जल्दी जल्दी बोलते रहें। क्लियर हो गया राज को, बहुत बढ़िया बेटा जी, राज साहब को क्लियर हो गया, साधना जी को भी क्लियर हो गया है, और बाकी महानुभाव, बाकी महानुभाव ये अदिति, मैत्श्री, तानिष्का बॉस, अभिषेक जी और मिस्टर विष्णु कुमार और जो जो बच्चे भी अभी क्लास में हैं जो मुझे नहीं दिखाई दे रहे हैं वो सभी क्लियर है सबको? बहुत बढ़िया, अगर ये क्लियर है तो मैं रिपीट कर देता हूँ वापस से, अगर आ, कोई बच्चा रह गया है तो। <clears throat> चलो क्लियर हो गया अदिति को भी। तो अभी सारे बच्चों के लगभग मेरे पास रिस्पॉन्स आ गए, तो फिर मैं नहीं कर रहा हूँ उसको। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। No amendment shall be proposed to any such bill either in the house of the parliament which will have the effect of varying the amount or altering the destination of any grant so made or varying the amount of any expenditure charged on the consolidated fund of India and the decision of the person presiding to whether an amendment is an admissible under this clause shall be final. तात्पर्य कहने का मतलब यह है, इतना शॉर्ट एंड स्वीट इतना समझिए कि हमने जो पहले ही बताया था कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के ऊपर जो एक्सपेंडिचर चार्ज अपन होता है तो उसमें क्या है, कोई ऑल्ट्रेशन नहीं होगा, कोई कमी नहीं होगी, इसको वेरी नहीं किया जाएगा। जितना पीछे दिया गया था उतना ही क्या है वो तो मिलेगा ही मिलेगा, है ना। जब तक उसमें संसद कोई अमेंडमेंट नहीं करती है, जब तक संसद उसमें कोई संशोधन नहीं करती है, तब तक उसमें क्या है कमी नहीं की जाएगी। जितना दिया जाता था उतना ही दिया जाएगा, उसमें कोई ऑल्ट्रेशन, कोई कट, किसी तरह की कमी नहीं की जाएगी। तो ये क्या था, इसका अंतिम पॉइंट था, that is very important. I hope ये सारे बच्चों को क्लियर हो गया होगा। नाउ हम बात करते हैं आर्टिकल 115 के बारे में, 115 आर्टिकल के बारे में। और ये किसके बारे में बात करता है? ये बात करता है सप्लीमेंट्री, एडिशनल और एक्सेस ग्रांट्स के बारे में। सप्लीमेंट्री, एडिशनल और एक्सेस ग्रांट के बारे में ये बात करता है। सप्लीमेंट्री का मतलब सारे बच्चे जानते होंगे आप, सरकार से जितने भी डिपार्टमेंट्स होते हैं वो पैसे मांगते हैं, जो डिमांड्स है वो करते हैं और सरकार उनको ग्रांट के तौर पे पैसा देती है। डिपार्टमेंट और मिनिस्ट्रीज क्या करते हैं, डिमांड करते हैं, और गवर्नमेंट क्या करती है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस क्या करती है, लोकसभा क्या करती है, उनको ग्रांट देती है। अब कई बार ऐसा होता है, मैनी अ केस ये ऐसा होता है कि जितना किसी स्कीम के लिए पैसा चाहिए होता है, है ना, अब उसमें चाहे वो इन्फ्लेशन की वजह से, चाहे वो मार्केट में और कोई फैक्टर आया हो, डिमांड जो है वो किसी की बढ़ गई हो तो कॉस्ट उसकी बढ़ जाए, तो कई सारे फैक्टर होते हैं जिससे क्या होता है, हमारा जो प्रोजेक्ट होता है, स्कीम की जो लागत है वो बढ़ जाती है। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, जो पीछे की जो जो पेमेंट थी, है ना, जो पर्टिकुलर स्कीम्स के लिए दी गई थी वो कम पड़ती है। तो वैसी कंडीशन में सेम प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने के लिए जो डिपार्टमेंट्स क्या करते हैं, पैसा मांगते हैं, है ना, उसको क्या बोला जाता है, उसी को बोला जाता है सप्लीमेंट्री grant, है ना, कि भाई ये मेरी पर्टिकुलर एक्स स्कीम थी और एक्स स्कीम के लिए मुझे लास्ट टाइम जो है वो दस हज़ार करोड़ रुपया मिला था, लेकिन अब इसकी जो कॉस्ट है वो सौ सौ है, सौ सौ रीजन की वजह से वो ग्यारह हज़ार करोड़ रुपया हो गई है, तो आप मुझे एक हज़ार करोड़ रुपया और देने की कृपा करें। बात समझ में आ रही है? तो एक तो वो हो गया। अब यहाँ पे इसके अलावा आप जरा देखें, एक एक पॉइंट एक एक बच्चा अच्छे से देखिए जरा। The president shall, if the amount authorized by any law made in accordance with the provision of article 114 appropriation bill के बारे में, to be expended for a particular service for the current financial year is found to be insufficient. यानी जो भी जिस भी स्कीम के लिए, जिस भी प्रोजेक्ट के लिए जो अमाउंट दिया गया था अप्रोप्रिएशन बिल के माध्यम से, है ना, उसको पैसा दिया गया था, और अगर वो सर्विस या करंट फाइनेंशियल ईयर के लिए अगर वो क्या पाई जाती है, इनसफिशियंट पाई जाती है, उसको कम पाया जाता है, तो वैसे केस में क्या होता है, for the purpose of that year और when needed has arisen during the current financial year for the supplementary और additional expenditure upon some new services not completed in the annual financial statement for that year. तात्पर्य यह है, वापस से मैं रिपीट कर देता हूँ, <clears throat> पिछला जितना भी अमाउंट दिया गया था पर्टिकुलर सर्विस के लिए, अगर वो इनसफिशियंट पाया जाता है, अगर उसको कम पाया जाता है, या उसमें कोई वैल्यू एडिशन होता है, या कुछ उसमें और ऐड हो जाता है, तो वैसी कंडीशन में क्या है, ये सप्लीमेंट्री जो ग्रांट है वो आपको मांगी जाती हैं। और ये डिपेंड करेगा किसके ऊपर, ये लोकसभा के ऊपर कि वो उसको कैसे कितना पेमेंट करेगा। यहाँ तक क्लियर है सारे बच्चों को कि नहीं? जल्दी बताएं आप, आंसर करिए, आंसर करिए सारे बच्चों को, अगर ये क्लियर है तो जल्दी बताइए। भाई आपको मेरी आवाज़ आ रही है, जल्दी बताएं अगर पॉइंट नंबर वन क्लियर है तो आर्टिकल 115 का, थोड़ा जल्दी आंसर। <clears throat> आपकी आवाज़, सॉरी आपके मैसेजेस मुझे नहीं दिख रहे हैं। जादून साहब का क्लियर, आदित्य जी का क्लियर, तिवारी साहब का क्लियर, बहुत बढ़िया। चुप आप सारे बच्चों को क्लियर हो गया है। देखो, now if any money has been spent on any service during financial year in excess of amount granted for the service and for that year cause to be laid before both the houses of the parliament another statement showing the estimate amount of that expenditure or cause to be presented to the house of the people a demand for such excess as case may be. तात्पर्य ये होता है आपको जितना भी पैसा पर्टिकुलर सर्विस के लिए, पर्टिकुलर किसी प्रोजेक्ट के लिए दिया गया था और वहाँ पे आपसे क्या हो गया, खर्चा ज़्यादा हो गया, राइट, एक्सेस अमाउंट वहाँ पे आपने क्या कर दिया, जितना खर्च करना चाहिए था उससे ज़्यादा कर दिया। तो अब आपको क्या है, उसके कारण बताने पड़ेंगे, आपको उसके रीजन बताने पड़ेंगे। बात समझ रहे कि नहीं? आपको जो भी घर वाले पैसे देते हैं और उसके बाद में अगर आपसे कहीं ज़्यादा खर्चा हो जाता है, है ना, शर्ट सोच रहे थे आप लेकर के आएंगे तेरह सौ रुपया की और वो आगे कितने की, सत्रह सौ की, है ना। अब बात यह है कि वो जो चार सौ रुपया है वो क्या है, आपने किसी और चीज़ के लिए लिए थे, है ना, वॉच के लिए लिए थे या किसी और काम को पूरा करने के लिए थे। अब आपको बताना पड़ेगा कि भैया ये बताना पड़ेगा मम्मी या पापा कि ये यहाँ पे मेरे से खर्चा होगा। तो ऐसे ही क्या है, लोकसभा के समक्ष आपको ये बताना पड़ता है कि आपने कहाँ पे ये जो अमाउंट है खर्च किया, है ना। तो ये बेसिकली इसके बारे में था। The provision of article 112, 13 and 114 shall have efficient in the relation to any such statement and expenditure or demand also to law to be made authorized the statement and expenditure appropriation of monies out of consolidated fund of India to meet such expenditure, the grant in respect of such demands as they have efficient in relation to the annual financial statement and the expenditure mentioned therein, a demand for a grant and the law made for the authorization of appropriation of monies out of consolidated fund of India to meet such expenditure or grant. मतलब ये है, इस लंबी चौड़ी लाइन का कहने का ये मतलब इसका कुछ भी नहीं है, कहने का मतलब ये है, सुनिए देखो मैं आपको बता दूं <clears throat> सारे सारे बच्चों को, अच्छा पहले हम उसी को क्लियर करते हैं। हमने बात करी थी आर्टिकल 115 के बारे में। हमको बड़ी चीज़ें अच्छे से जो क्लियर होनी चाहिए वो एक तो ये है कि सप्लीमेंट्री ग्रांट क्या होती है, और दूसरा जो बच जाता है वो है एडिशनल और एक्सेस ग्रांट। समझ रहे कि नहीं? सप्लीमेंट्री ग्रांट्स जो होती हैं वो किसी लास्ट के प्रोजेक्ट या लास्ट की जो सर्विस है, है ना, प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर की जो सर्विस है या प्रोजेक्ट है उसी को आगे बढ़ाने के लिए, उसी को कंप्लीट करने के लिए है वो मांगी जाती है, राइट। और उसको ये पार्लियामेंट के ऊपर डिपेंड करेगा, स्पेशली ऑफ लोकसभा के ऊपर, कि वो उसको क्या है, कितना पैसा देती है। अब ये जितने भी एडिशनल ग्रांट्स होती हैं, एक्सेस अमाउंट जो होती है, ये क्या है, अलग-अलग सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए मांगी जाती है। समझ रहे कि नहीं? जैसे अगर मान लेते हैं वेजेस बढ़ जाए।
राइट। अभी मजदूरी चल रही है पाँच सौ रुपया और अगर वो छः सौ हो जाए, सात सौ हो जाए, राइट, तो उस कंडीशन को मीट करने के लिए क्या है, ये एडिशनल मांगा जाएगा। इसके अलावा उसमें कोई वैल्यू एडिशन करना होगा, वैसी कंडीशन को भी क्या है उसको मैनेज करने के लिए ये पैसा मांगा जाएगा, एक्सेस अमाउंट मांगी जाएगी। इसके अलावा मान लेते हैं कोई इमरजेंसी सिचुएशन आएगी, अंडरस्टैंड और नॉट, प्रोजेक्ट को लेकर के, सर्विस को लेकर के, उन सभी कंडीशंस, उन सभी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए क्या है गाइस, ये एडिशनल और एक्सेस जो अमाउंट है वो मांगी जाती है। ये आपको सारे बच्चों को क्लियर है भाई? जल्दी बताएं आप। तनिष्का क्या हुआ भाई, बड़ी हंसी आ रही है आपको, ऐसा मैंने क्या ही बोल दिया भाई, जरा बताओ। हाँ जी बताओ जल्दी से, अगर ये क्लियर है तो बोलिए भाई, जल्दी से बताइए अगर ये क्लियर है। आर्टिकल 115 क्लियर है, बस आपको सप्लीमेंट्री, एडिशनल और एक्सेस अमाउंट पता करना है। चलिए, अरे भाई तानी बॉस हमको भी बताइए, काहे हंस रहे हैं आप? चलिए बढ़िया है। और जिन बच्चों ने वीडियो लाइक नहीं किया कर दीजिए, हाँ लेकिन चलिए जल्दी बताएं आप। हो गया भाई सबको क्लियर? अच्छी बात है। अच्छा क्लियर तो है, बट आपको हंसी आ रही थी भाई तानी बॉस, इसलिए पूछ रहे हैं। हाँ देखिए, अगर रोना वोना आता है तो हमको मत बताया करो कि हम इसलिए रो रहे थे ना, हमको बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं उसमें। लेकिन अगर आप हंसते हैं तो थोड़ा सा हम भी हंस लेना आपके साथ, इसलिए पूछ रहे थे। नाउ आगे बढ़ते हैं भाई हम लोग, that is 116 article, very important. देखिए जरा, vote on account, vote of credit and exceptional grants. यहाँ पे एक तो vote on account very important, दूसरा है आपके पास में vote of credit and then आपका एक्सेप्शनल ग्रांट। तो यहाँ पे आपको एक एक बच्चे को क्या है इसके बारे में पता होना चाहिए। वन बाय वन हम इसको देखते हैं, फिर आपको जितना साधारण भाषा हो सकती है उसमें हम आपको इसको समझा देंगे, right. So the house of the people shall have power. हमने बार बार बताया है, पैसे, रुपए पैसे के मामले में जो साथ ज़्यादा ताकत होती है, शक्ति होती है, वो किसके पास होती है? लोकसभा के पास होती है। समझ रहे हैं? लोकसभा के पास ही सारी सारी ताकतें रुपए पैसे को लेकर के, है ना। जैसे ऑल्दो आपके पिताजी कमाते का, कमा के लाते होंगे, है ना, आपके फादर साहब कमा करके लाते होंगे, लेकिन बात यह है कि सारा जो पैसा है, जो खर्चे की बात आती है तो वो मम्मी के पॉकेट से निकल करके जाता है ना। तो मम्मी बड़ी ज़बरदस्त फाइनेंस मिनिस्टर होती हैं, वो फाइनेंस को बड़ा अच्छे से रेगुलेट करती हैं ना। पापा के हाथ से जल्दी से निकल जाता है पैसा, मम्मी के हाथ से ना निकलना बड़ा मुश्किल होता है।
बात ये बेटा जी तानी बॉस, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं हमको क्या है वो रखनी पड़ती है रेफरेंस के तौर पे, है ना। अदरवाइज क्या है, देखो आपको पता है भारत सरकार ने अभी 1500 कानूनों को क्या किया है, 1500 लॉज को क्या किया है, ख़त्म किया है भारत सरकार ने अभी पिछले दो तीन सालों में। अब आप देख लो ये 1500 कानून ये कैसे थे, ये इरेलीवेंट थे और अभी तो हजारों की संख्या में पड़े हुए हैं जिनका कोई मतलब ही नहीं है, ऐसे ही लाइन पड़ी हुई है फालतू में ही। हमारा काम एक लाइन से दो लाइन से हो रहा है, समझ रहे कि नहीं? लेकिन ये क्या है, बिना बात की बातें, मतलब कोई कोई रेलेवेंस नहीं होता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, समझ रहे कि नहीं, हमको तब तक पता नहीं चलता है जब तक हम यूज़ नहीं करते हैं, समझ रहे कि नहीं? कोई चीज़ आपके लिए अच्छी है या बुरी है वो कब पता चलेगा, आपके लिए फ़ायदेमंद है कि नुकसानदायक है, वो तब पता चलता है जब आप उसका इस्तेमाल कंटिन्यूसली करते हो। तो अभी क्या है, लगातार आप जब यूज़ कर रहे हो तो पता चल रहा है कि बहुत सारे क्लॉज हैं, बहुत सारे कानून हैं जो क्या है बेसिकली आवश्यक नहीं है, जिनको हटा देना चाहिए, समझ रहे नहीं? तो दैट्स, तो इसलिए थोड़ा सा अब आपके सामने सम्मान के लिए रख लिया जाता है, है ना, क्योंकि संविधान पढ़ रहे हैं, लेकिन इसमें बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो ठीक नहीं है। खैर हम पढ़ते हैं आगे। नाउ तो हमने बताया आपको रुपए पैसे के संबंध में सारा जो पावर है, शक्ति है, वो किसके पास है, लोकसभा के पास में, हाउस ऑफ द पीपल के पास में। सो आपको याद रखना है। To make any grant in advance in respect of the estimates expenditure for the part of any financial year pending in the completion of the procedural prescribed in Article 113 for the voting of such grant and passing of the laws in accordance with the provision of Article 114 in relation to expenditure. तात्पर्य यह है, सारी ताकत किसके पास है, लोकसभा के पास है। जितने भी पैसा है, है ना, ये शक्ति किसके पास है, ये शक्ति है किसके पास? देखो मैं आपको पहले तो बता दूं, ये जो वोट ऑन अकाउंट की जरूरत जो है वो कब पड़ती है, है ना। दो तीन केसेस हैं, विशेष तौर पे दो। एक तो क्या है, सरकार जो है वो कम समय के लिए रह गई है, है कि नहीं, चुनाव में क्या है थोड़ा ही वक्त है, लाइक छः महीने मान लेते हैं, तो उसके लिए क्या है, उसके लिए जनरल बजट नहीं लाया जाता है, उसके लिए एंटरिम बजट लाया जाता है। अंडरस्टैंड और नॉट? तो अगर बजट ना लाकर आया जाए, है ना, जनरल बजट भी ना हो, एंटरिम बजट भी ना हो, तो अब सरकार की जो जरूरत है पैसे की वो कैसे पूरी होंगी? वो पूरी होती है किससे गाइस, वोट ऑन अकाउंट से। वोट ऑन अकाउंट पास करके क्या है, सरकार को एडवांस में पैसा मिल जाता है। और अगर ये एडवांस में सरकार को पैसा नहीं मिलता है तो सरकार कैसे काम करे, तो फिर वो क्या करती है, वो कंटिजेंसी फंड से पैसा ले लेती है, है ना। या फिर वो उसको एक और ऑप्शन बचता है, दैट इज वो पब्लिक अकाउंट से पैसा ले लेती है। लेकिन क्या है, ये सबसे बढ़िया आसान तरीका होता है, ये पास करने के बाद में वो पैसा वहां से लेते हैं, यानी वोट ऑन अकाउंट। तो याद रखेंगे, to make any grant in advance, कुछ भी पैसा एडवांस में लेने के लिए in respect of the estimates expenditure, जो भी एक्सपेंडिचर एस्टिमेट हुआ था लास्ट या part of any financial year pending in completion of the procedure prescribe, जो कि किसके लिए पड़ा पड़ा हुआ है कि भाई जो प्रोसीजर है उस हिसाब से जो है जाना चाहिए फॉर द वोटिंग, यानी इस पे क्या हो रही है, लगातार बातचीत हो रही है कि इस पे वोटिंग होगी, अंडरस्टैंड नॉट, और वो पास नहीं हो पा रहा है, तो वैसी सिचुएशन में क्या है, सरकार की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए उनको क्या किया जाता है, एडवांस में पैसा दिया जाता है। दैट इज आपको याद रखना है इसके बारे में। अगला that is to make a grant for meeting an unexpected demands. अब इसके अलावा और भी बहुत सारी अगर मान लेते हैं जिनके बारे में सोचा ही नहीं गया था, ऐसी अगर मान लेते हैं कोई सिचुएशन क्रिएट हो जाती है तो उसको भी मीट करने के लिए क्या किया जाता है, उनको एडवांस में पेमेंट दी जाती है। In to make a grant for meeting an unexpected demand upon the resources of India when an account of the magnitude or the indefinite character of the service of the demand cannot be stated with a detail ordinary given in the annual financial statement. यानी इस तरह की कुछ सिचुएशंस क्रिएट हो जाती हैं सरकार के पास में, राइट। अब फॉर एग्जांपल मैंने आपको अभी दूं, जैसे कोविड आया, अब कोविड आएगा उसके बारे में जानकारी नहीं थी, समझ रहे नहीं, तो कोविड के लिए कोई फंड ही नहीं क्रिएट किया गया था, समझ रहे नहीं, कोविड के लिए हेल्थ के लिए जो है अलग से कोई फंड क्रिएट नहीं किया गया था कि हमको इतने आईसीयू चाहिएंगे, इतने हमारे पास में बेड्स हमको ज़रूरत पड़ेगी, इसके अलावा इतना हमको जो ऑक्सीजन के लिए जो प्लांट्स हैं वो लगाने पड़ेंगे, हमको स्पेशल ट्रेन चलानी पड़ेंगी, उसके लिए खर्चा आएगा, तो वो पता ही नहीं था, अंडरस्टैंड नॉट। जब पता नहीं था तो उसका कोई डिटेल डिस्कशन था नहीं, राइट। तो ऐसी कोई जिसके बारे में आपको जानकारी नहीं है और ऐसी कोई सिचुएशन आ जाए तो वैसी कंडीशंस के लिए भी क्या किया जाता है, पहले से एडवांस में पैसा रखा जाता है, दिया जाता है, अंडरस्टैंड नॉट। तो उसको मीट करने के लिए तो क्या दिया जा सकता है, एडवांस में पैसा दिया जा सकता है, या फिर हम क्या बोल सकते हैं इसको, एक्सेप्शनल ग्रांट, अतिरिक्त अनुदान। यानी जो बजट था एग्जैक्ट जो जरूरत है आपकी वो दस हजार करोड़ रुपया है, लेकिन कल को क्या हो क्या ना हो पता नहीं है, तो आपको क्या किया जाता है, कुछ अतिरिक्त पैसा दिया जाता है कि भाई दस हजार ये आपके प्रोजेक्ट के हुए, दस हजार के अलावा आपको ये पाँच सौ क्या है अलग से दिए जा रहे हैं, तो लाइक दैट, अंडरस्टैंड और नॉट। इसके अलावा to make an exceptional grant which forms no part of the current service any financial year and the parliament shall have the power to authorize by the law withdrawal of monies from the consolidated fund of India for the purpose for which The said grants are made. इसके अलावा यहाँ से संसद के पास में, स्पेशली लोकसभा के पास में ये अधिकार है कि अगर आवश्यकता पड़ती है, ज़रूरत पड़ती है, समझ रहे नहीं, और किसी तरह का कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है, है ना, कि भाई ये जो करंट सर्विस है उसके लिए वो जो पैसा दिया गया था वो प्रॉपर नहीं पड़ रहा है, वो पूरा नहीं पड़ रहा है, तो वैसी कंडीशन में वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकाल करके उसको दिया जा सकता है। इन शॉर्ट आपको याद रखना है, है ना, सामान्य शब्दों में और बहुत ही कम शब्दों में याद रखना है आपको, सरकार की सरकार की तुरंत की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए, है ना, जहां पे अभी क्या चल रहा है, कोई वोटिंग चल रही है, है ना, या अभी प्रोसीजर पूरा नहीं हुआ है, लेकिन सरकार को सख्त आवश्यकता है पैसे की, तो वैसी कंडीशन में क्या है, सरकार की तुरंत की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए वोट ऑन अकाउंट जो है वो पास करना पड़ता है। तो उससे क्या मिल जाता है, गवर्नमेंट को एडवांस में पैसा मिल जाता है। इसके अलावा अगर कोई सर्विस है, अंडरस्टैंड नॉट, कोई भी किसी भी तरह का प्रोजेक्ट है और अगर मान लेते हैं कोई अनएक्सपेक्टेड किसी तरह की कोई सिचुएशन क्रिएट हो जाती है, तो उन सभी से फाइट करने के लिए, उन सभी विषम परिस्थितियों से फाइट करने के लिए, लड़ने के लिए, उनको पूरा करने के लिए सरकार अतिरिक्त जरूरत जो है बताती है। एक्सेप्शनल जो ग्रांट है वो क्या करती है, मांगती है, एक्सेप्शनल जो डिमांड है वो करती है, और उसके बाद लोकसभा उनको क्या करती है, अतिरिक्त अनुदान प्रोवाइड करती है। तो ये दो पॉइंट्स हैं जो आपको सारे बच्चों को अच्छे से क्लियर होने चाहिए। इसके अलावा आपको बिल्कुल भी अपना दिमाग खपाने की आवश्यकता इसके अंदर नहीं है। आपको ये क्लियर हुआ सारे बच्चों को कि नहीं, जल्दी बताइए, सारे बच्चे आंसर करिए, डू इट फास्ट. आर्टिकल 116 आपको क्लियर हुआ, वोट ऑन अकाउंट का मतलब, और उसके बाद एक्सेप्शनल एक्सेस जो अमाउंट है उसका बताइए जल्दी से, आंसर करिए फास्ट, सारे बच्चे जल्दी बताएं। मैसेजेस आपके नहीं आ रहे हैं, क्लियर है, बहुत बढ़िया तनिष्का जी शाबाश, विष्णु भगवान बहुत ही बढ़िया, क्लियर है आपका भी। और बाकी बच्चे, तिवारी जी नो सर नहीं क्लियर है, चलिए कोई बात नहीं। और और कोई बच्चा जिसको क्लियर नहीं है? अभिषेक जी यस सर कह रहे हैं, इसका मतलब क्लियर है। और हाँ रिपीट कर देते हैं बेटा जी, हम कर देते हैं, डोंट वरी अबाउट इट.
देखिए भाई, और भी कोई है जिसको क्लियर नहीं हुआ है, या सिर्फ पूजा जी हैं? देखिए पूजा, सारे बच्चे सुन लीजिए वापस से, फिर से मैं बता देता हूँ। आप ये लंबा चौड़ा जो लिखा हुआ है उस पर ना जाएं, है ना। ये तो सिर्फ मैंने आपके रेफरेंस के लिए रखा हुआ है कि भाई आपको देख सकें, आपके क्या है, पढ़ सकें। Vote on account, vote of credit and exceptional grants, सिर्फ आपको याद रखना है। वोट ऑन अकाउंट क्या है बेसिकली, सरकार को क्या है, पैसे की हर समय ज़रूरत होती है, जैसे आपको होती है वैसे सभी को पैसे की ज़रूरत होती है। और ये ये सख्त होती है सरकारों को, क्योंकि लगातार अलग अलग प्रोजेक्ट चल रहे होते हैं, अलग अलग स्कीम चल रहे होते हैं। आपको पता है सरकारी पैसा इतना आसानी से नहीं मिलता है, आप जानते हैं ये सारी बात, समझ रहे नहीं? पैसा जो है वो भी गवर्नमेंट का, वो जल्दी से नहीं मिलता है, तो उसके लिए बहुत सारी कागजी कार्रवाई जो है वो करनी पड़ती है। जब आप अधिकारी बनेंगे, जब ऑफिसर बन जाएंगे, तो आप क्या हैं, बड़े कलेक्टर साहब हैं, है ना, आईपीएस हैं आप। लेकिन बेटा जो आपके बिल बना रहा होगा ना, वो एक क्लर्क होगा, है ना, और ये जो क्लर्क है ना, वो आपकी पेमेंट बना करके नहीं देगा, समझ रहे? आपको भी उस क्या करना पड़ेगा, उसको आपको फ़ोन करना पड़ेगा, बताना पड़ेगा, है ना। अब आपको लग रहा है कि आप बड़े अधिकारी हैं, बट वो आपकी बात नहीं सुनेगा, है कि नहीं? तो यहाँ पे क्या है, आपको उसको रिक्वेस्ट करना पड़ेगा, भाई मेरी पेमेंट नहीं आई है, थोड़ा पेमेंट बनाओ, है कि नहीं? तो थोड़ा और उसको भी कुछ खर्चा पानी देना पड़ेगा आपको, तब वो करके देगा, इतना आसानी से नहीं देगा, समझ रहे हो कि नहीं? हाँ, बड़ा परेशान करते हैं ये क्लर्क, समझ रहे कि नहीं? बहाने बजाएंगे और आप कुछ कर नहीं सकते। ऐसे ही क्या होता है, तो जब सरकार को सख्त जरूरत होती है पैसे की, बट बात क्या होता है, लोकसभा में अटक जाता है। किसके लिए वो अटक जाता है? एक तो क्या है, अप्रोप्रिएशन ऑफ बिल जो है वो नहीं हुआ है, है ना, क्योंकि आर्टिकल 113 के लिए वो क्या है, उसकी प्रक्रिया में है अभी, यानी उस पर क्या हो रहा है, उस पर बहस हो रही है, बातचीत हो रही है, समझ रहे नहीं, उस पर डिस्कशन हो रहा है, कितना दिया जाए कितना नहीं दिया जाए। अब गवर्नमेंट को तुरंत जरूरत है, तो वैसी कंडीशन में क्या किया जाता है, वोट ऑन अकाउंट पास करके सरकार को एडवांस में पैसा दे दिया जाता है, समझ रहे नहीं? बाकी चीजें चलती रहेंगी, आप पेमेंट ले लो पहले, समझ रहे नहीं? तो ऐसे उसको पेमेंट दिया जाता है। तो वो क्या है, वोट ऑन अकाउंट पास करके गवर्नमेंट की जो जरूरत है वो एडवांस में पैसा दे करके पूरा करी जाती है। इसके अलावा कोई क्रिटिकल सिचुएशन आती है, कोई विषम परिस्थिति आती है, उस विषम परिस्थिति से फाइट करने के लिए उस अपोजिट कंडीशन से फाइट करने के लिए, समझ रहे नहीं, सर्विस के लिए तो क्या है, अप्रोप्रिएट पैसा है, सर्विस कोई एक्स सर्विस है और एक्स सर्विस के लिए क्या है, वहां पे जो अप्रोप्रिएशन ऑफ मनी है वो दस हजार करोड़ रुपये है। लेकिन अलग से अगर कोई जरूरत पड़ेगी, कभी कोई क्रिटिकल सिचुएशन आएगी, तो उससे फाइट करने के लिए क्या है, एक्सेस अमाउंट चाहिए, एक्सेप्शनल अमाउंट बोलते हैं आप उसको, समझ रहे कि नहीं, यानी अतिरिक्त जो पेमेंट है उससे अतिरिक्त दस हजार करोड़ प्लस के एक हजार करोड़ रुपए, तो टोटल ग्यारह हजार करोड़ रुपए उनको दिए जाते हैं। तो वहां पे जो एक हजार करोड़ दिए जाते हैं वो क्या है, उनकी एक्सेप्शनल ग्रांट्स होती है उनके लिए, समझ रहे कि नहीं, कि अगर कोई इन्फ्लेशन की सिचुएशन होगी, मजदूरी अगर बढ़ेगी, कोई वैल्यू एडिशन आप करवाएंगे, तो उन सभी चीज़ों से फाइट करने के लिए, उनको मीट करने के लिए ये क्या किया जाता है, एक्सेप्शनल ग्रांट दी जाती है। अभी क्लियर है सारे बच्चों को कि नहीं? जल्दी बताइए अगर क्लियर है तो, और अगर अभी भी नहीं है तो फिर मैं रिपीट करता हूँ दूसरे तरीके से। बोलो भाई। तानिष्का, आदिति, राज, साधना, मिस्टर विष्णु कुमार, अभिषेक, मैथश्री, सब बच्चों को क्लियर है ये? जल्दी बताइए अभी अगर क्लियर है तो। और जितने भी बच्चे हैं वीडियो लाइक नहीं किया है सबने कर दीजिए। आगे बताओ अगर क्लियर है तो। पूजा क्लियर है, अच्छा, और बाकी बच्चों को? चलो हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट दैट इज, चलिए बहुत ही बढ़िया तानिया जी, शाबाश। मैश्री को भी क्लियर हो गया है, विष्णु को भी, अदिति को भी, बहुत ही बढ़िया, अभिषेक को भी क्लियर हो गया है। और अभी कहाँ है ये बच्चे, आजकल क्लास क्यों नहीं लेते भाई? सोते रहेंगे तो कैसे चलेगा? अभी तो कोई क्लास व्लास भी, कोई कॉलेज वॉलेज भी नहीं चल रहा है ना। और चलो हम आगे बढ़ते हैं। नाउ 117 आर्टिकल, एक एक बच्चे को पता हो, special provision as to the finance bill हम बढ़ा चुके हैं, बता चुके हैं इसके बारे में, लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए। एक तो इंपॉर्टेंट बात जो है वो फाइनेंस बिल में और मनी बिल में दोनों में अंतर समझ लीजिए, समझ रहे कि नहीं? फाइनेंस बिल और मनी बिल में आप अंतर समझ लीजिए। फाइनेंस बिल के अंदर जब हमने बात करी थी डेफिनेशन ऑफ मनी बिल के अंदर, तो डेफिनेशन ऑफ मनी बिल में हमने आपको बताया था कि इसमें कोई टैक्स इंपोज होना चाहिए या उसका अबोलिशन होना चाहिए, या टैक्स की रेट का अबोलि टैक्स की रेट का ऑल्ट्रेशन होना चाहिए या उसमें इंक्रीमेंट होना चाहिए। यानी टैक्स रिलेटेड जो चीज़ें हैं, समझ रहे नहीं, वो मनी बिल का पार्ट होती हैं। फाइनेंस बिल में कई बार क्या होता है, एडमिनिस्ट्रेशन रिलेटेड थिंग्स भी होती हैं, प्रशासन संबंधित चीज़ें भी इसके अंदर आ जाती हैं, और इसको भी क्या किया जाता है, एज ए मनी बिल ही पास किया जाता है, समझ रहे नहीं। और जब ये एज ए मनी बिल या फाइनेंस बिल जब हम इसको कहते हैं तो इसमें क्या है, लोकसभा की शक्तियां बढ़ जाती हैं, राज्यसभा की शक्तियां इसमें क्या हो जाती है, कम। यानी बस राज्यसभा के पास रिकमेंडेटरी पावर्स होती हैं, नथिंग एल्स। यानी वो इसमें क्या कर सकती हैं, संशोधन कर सकते हैं, comment कर सकते हैं। अब up to Lok Sabha, up to house of the people कि वो उनकी रिकमेंडेशन को, उनकी जो बात है, उनके कमेंट्स हैं माने या ना माने। जो प्रोसीजर हमने मनी बिल के बारे में बताया था वही किसके बारे में फॉलो करना पड़ेगा आपको, फाइनेंस बिल के बारे में फॉलो करना पड़ेगा। समझ रहे कि नहीं? ऑलमोस्ट लगभग चीजें वही हैं, बस इसमें एक चीज एक्स्ट्रा जुड़ जाएगी, वो होगी एडमिनिस्ट्रेशन संबंधित प्रोविजंस। प्रशासन संबंधित चीजें हैं वो भी फाइनेंस बिल में ऐड हो जाती हैं, इसके अलावा इसमें कोई अंतर नहीं है। समझ रहे कि नहीं? और मनी बिल और फाइनेंस बिल में क्या डिफरेंस है, है ना, इन डिटेल एक लेक्चर पड़ा हुआ है, जाकर के देख लेना, मैंने दोनों में इसमें किया है, क्योंकि यूपीएससी ने ऐसा सवाल पूछा तो इसलिए हमने इस पे दोनों में डिफरेंस क्या होते हैं हमने इस पे एक छोट वीडियो बना करके भेज दिया। तो चार पाँच मिनट का आई होप वीडियो होगा, वो देख लेना जा करके सारे बच्चे, राइट। हाँ, difference in between money bill and finance bill करके ये टॉपिक है। Now a bill or amendment making provision for any of the matter specified in such clause of A to F of clause 1 of the article 110. 110 का कोई भी क्लॉज अगर हम बात करते हैं, shall not be introduced or moved except on the recommendation of the president, and a bill making such provision shall not be introduced in the Council of States. पहली और इंपॉर्टेंट बात हमने लास्ट भी बताया था आपको। यस आदित्य करेक्ट है आपका, एकदम करेक्ट है एकदम बिल्कुल। यस यस बच्चे बिल्कुल यू आर राइट, ठीक है कि नहीं, ये ध्यान रखेंगे आप। मनी बिल में ओनली टैक्स, लेकिन जब फाइनेंस बिल की बात आएगी तो उसमें प्रशासन संबंधित चीज़ें भी क्या है वो फाइनेंस बिल का पार्ट बना करके पास की जाती हैं। ऐसा क्यों किया जाता है उसमें वीडियो में मैंने बताया अच्छे से, लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा एक पॉइंट बता देता हूँ जो काम आएगा। एक्चुअली होता क्या है, क्योंकि फाइनेंस बिल और मनी बिल के मामले में लोकसभा के पास अधिकार होता है, राज्यसभा के पास नहीं होता है। जब किसी पार्टी के पास में मेजोरिटी नहीं होती है राज्यसभा में, राइट, और अगर मान लेते हैं उसको क्या किया जाएगा, एडमिनिस्ट्रेशन संबंधित जो कोई भी कानून होगा वो कैसा होगा भैया, वो तो ऑर्डिनरी बिल में आएगा, अंडरस्टैंड नॉट, और ऑर्डिनरी बिल में आएगा तो फिर उसको राज्यसभा रोक देगी, अंडरस्टैंड। लोकसभा में किसी पार्टी के पास में मेजोरिटी है और राज्यसभा में नहीं है, और अगर उसको ऑर्डिनरी बिल के तौर पे पेश किया जाएगा तो राज्यसभा उसको रोक देगी। लेकिन इन केस क्योंकि अगर वो फाइनेंस बिल होगा और मनी बिल होगा तो फिर राज्यसभा के पास रिकमेंडेटरी पावर्स होंगी, वो रिकमेंड करेगी और कुछ नहीं, तो बिल पास हो जाएगा, है ना, बिना देरी किए हुए। सरकार को सख्त किसी प्रशासन की जरूरत पड़ेगी, कोई लॉ की जरूरत पड़ेगी प्रशासन को ठीक करने के लिए, तो इसलिए वो क्या करेगी, उस प्रशासन का मैटर भी क्या कर देगी, तो कुछ तो उसमें क्या होगा, मनी बिल का पार्ट होगा, कुछ प्रशासन का होगा, दोनों को एक साथ मिला करके पास कर दिया जाता है। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही? अभी क्लियर है बच्चे? सभी बच्चों को बताइए। अदिति क्लियर है बेटा?
चलो सबको क्लियर है ना अच्छे से ये? नाउ तो ध्यान रखेंगे कोई भी मनी बिल का जो प्रोविजन होगा इसके अंदर आपको ध्यान रखना है आर्टिकल 110। तो पहली और इंपॉर्टेंट बात, ये बिना प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की परमिशन से पहली बात तो ये आएगा नहीं, और दूसरी बात ये कहाँ पे council of council of states में, राज्यसभा में इसको ओरिजिनेट नहीं किया जाएगा, इसको इनिशिएट नहीं किया जाएगा, केवल और केवल कहाँ पे किया जाएगा, लोकसभा में। लोकसभा के अंदर with the pre permission of president of India, राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही क्या किया जाएगा गाइस, जिसको पास किया जाएगा, अन्यथा नहीं किया जाएगा। ये क्लियर है सारे बच्चों को कि नहीं, जल्दी बताएं। If it is clear to all of you और नॉट, जल्दी बताइए भाई, is it clear? Money bill का कोई भी मैटर राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही क्या है लेकर के आया जाएगा, और वो राज्यसभा में इनिशिएट नहीं होगा, ओरिजिनेट नहीं होगा, वो केवल और केवल लोकसभा में ओरिजिनेट होगा, इनिशिएट होगा। Is it clear? Now next है, a bill or amendment shall not be deemed to be make provision for any of the matter aforesaid by reason only that it provide for the imposition of fines or pecuniary penalties or demand or payment of the fees of license fees, services render or by reason that is provides for the imposition, abolition, remission, alteration or regulation of any taxes by any local authority body for the local purposes. So already हम आपको बता चुके हैं कि चाहे कोई लाइसेंस फी हो, कोई सर्विस फी हो, इसके अलावा यहाँ पे कोई पेनल्टी हो, समझ रहे कि नहीं, वो क्या है, मनी बिल का हिस्सा नहीं होगा, समझ रहे कि नहीं, ये प्रशासन का हिस्सा होगा। तो यहाँ पे ध्यान रखेंगे ये मनी बिल की तरह पास नहीं किया जाएगा, चाहे वो लाइसेंस फीस हो, कोई पेमेंट हो किसी के लिए, समझ रहे कि नहीं, वो क्या नहीं होगा, वो मनी बिल का हिस्सा नहीं होगा। डेफिनेशन में आपको हमने ये बताया था 110 आर्टिकल में। ये क्लियर है कि नहीं है सारे बच्चों को, जल्दी बताइए। किसी भी तरह का फाइन, किसी भी तरह की पेनल्टी, किसी भी तरह की लाइसेंस फीस, किसी भी तरह की सर्विस फीस, वो मनी बिल का हिस्सा नहीं होंगी, प्रशासन का हिस्सा होंगी। जल्दी बताएं, क्लियर है सारे बच्चों को कि नहीं? थोड़ा फास्ट जल्दी बताइए अगर ये क्लियर है तो। बोलो भाई, जल्दी बोलो। बहुत ही बढ़िया। Now a bill which if enacted and brought into the operation would involve expenditure from the Consolidated Fund of India and shall not be passed by either house of the parliament unless the president has recommended to that house of the consideration of the bill.
तात्पर्य यह है कि कोई भी बिल हो, है ना, अगर उसको जब तक राष्ट्रपति महोदय की रिकमेंडेशन नहीं होती है तब तक उसको किसी भी हाउस में ना तो लेकर के आया जाता है, ना ही इस पर कोई बात होती है, ना ही इसको डिस्कस किया जाता है, ना ही इसको पास करा जाता है। समझ में आई? तात्पर्य कहने का यही है, राष्ट्रपति महोदय की पूर्व अनुमति से ही इनको कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकाला जाता है। हमने आपको पहले ही बताया था, पहले भी कई बार उसको बताया है, राष्ट्रपति ही हैं, राष्ट्रपति महोदय ही क्या करते हैं, जितनी भी मांगे होती है, डिमांड्स होती हैं, उनको जो संसद है उसके पटल पे रखवाते हैं। समझ रहे नहीं? किस डिपार्टमेंट ने, किस मिनिस्ट्री ने कितना पैसा मांगा, उसकी एस्टिमेटेड जो डिमांड्स है वो कितनी है, उनको राष्ट्रपति महोदय ही रखते हैं। उनकी उनकी पहली पूर्व अनुमति से ही ऐसा किया जाता है। जब तक उनकी पहली पूर्व अनुमति, प्री परमिशन नहीं होती है, तब तक इनको नहीं रखा जाता है, ना ही इनको पास किया जाता है। अब जरा बताएं, ये क्लियर है सारे बच्चों को कि नहीं है? 117 आर्टिकल, सारे बच्चे जल्दी बताइए अगर ये क्लियर है तो। फास्ट बोलो सु, बोलो जल्दी बताओ भाई। साधना जी को क्लियर हो गया है, बाकी बच्चों को भी क्लियर हो गया है। चलो बहुत बढ़िया। तो जितने भी बच्चे हैं देखो भाई जरा, ये वीडियो लाइक नहीं हो रहा है, नौ दस बारह ग्यारह बच्चे क्लास कर रहे हैं और वीडियो में छः लाइक है बस। और चलो हाँ कोई बात नहीं, जितने हैं उतने तो करो। देखो भाई, now rule of procedure, rule of procedure जरा देखें आप, वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल 118। चलिए बहुत ही बढ़िया, देखिए जरा रूल ऑफ प्रोसीजर अच्छे से पढ़ लो, इसमें से एक क्वेश्चन बनता ही बनता है यहाँ से, जरा देखें, वेरी इंपॉर्टेंट। अभी तक देखो संविधान ही इंपॉर्टेंट है भाई, तो आर्टिकल तो इसके इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। इसमें क्या है, कुछ चीज़ों को छोड़ करके बाकी आपको सारे को क्या है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको क्या है, कल को राजनीति में आना हो या देखो आप ब्यूरोक्रेसी में आ रहे हो तो पॉलिटिक्स में आपके इंटरेस्ट बढ़ने ही चाहिए, समझ रहे नहीं? आप कहीं पे जाओ ना जाओ अलग बात है, समझ रहे? आप अधिकारी बनने जा रहे हैं तो आपका सीधा सीधा रो, रोजाना का क्या होगा, आप ये मान लो कि अगर आप में से अगर कोई यंग एज में आपका सिलेक्शन हो गया है ना, मान के चलिए बाईस तेईस साल की उम्र में आपका सिलेक्शन हो गया, तो आपके पास प्रमोशन के बड़े चांसेस हैं, है ना। हो सकता है कि आप कैबिनेट सेक्रेटरी की रैंक तक भी भारत सरकार में पहुंच जाएं।
और अगर वहां पे पहुंच गए तो आपके पास तो क्या तो ताकत होगी, क्या पावर आपके पास में होगी, समझ रहे नहीं? इवन द प्राइम मिनिस्टर भी आपको ना कई बार दिन में फोन करेगा, है ना, बिना पूछे तो आपसे कोई काम करेगा ही करेगा नहीं, समझ रहे नहीं, है ना। कोई भी मंत्री आपसे बिना पूछे कोई काम करेगा ही नहीं। अगर आप कैबिनेट सेक्रेटरी तक, है ना, कैबिनेट रैंक के ऑफिसर्स तक आप पहुंच गए तो तो बिना आपकी परमिशन के, बिना आपसे डिस्कस किए, सलाह किए कोई काम ही नहीं करेगा मिनिस्टर, समझ रहे नहीं? तो इसलिए आपको हर चीज़ के बारे में डिटेल जानकारी चाहिए, समझ रहे हैं? कुछ भी नहीं छोड़ सकते आप। आपको आपको आइडिया नहीं है, आपको आपको अभी थोड़ा पता नहीं है कि क्या ही मतलब होता है आईएएस का, समझ रहे नहीं? आई आईपीएस के पास में थोड़े प्रमोशन के चांसेस कम है, वो राज्य तक ही सीमित रहता है, लेकिन आईएएस के पास में वो जा सकता है सीधा सीधा, है ना। प्रधानमंत्री के बाद आप ही पावरफुल व्यक्ति हैं, है ना, और राज्य में भी हैं तो भी आप मुख्यमंत्री के बाद में दूसरा जो मुख्यमंत्री होता है, आप मान लीजिए सेकंड मुख्यमंत्री जो होता है वो कौन होता है? वो उसका सेक्रेटरी ही होता है, कैबिनेट सेक्रेटरी जिसको बोलते हैं, है ना। तो इसलिए बेहतरीन पढ़ाई करिए, जितनी जल्दी हो सकता है सिलेक्शन ले लीजिए, है ना। चले आगे बढ़े। नाउ रूल ऑफ प्रोसीजर बात करते हैं हम लोग इसके बारे में। Each house of parliament may make rule for regulating subject to the provisions of the constitution, its procedure and the conduct of business. यानी संसद में आप सारे बच्चे जानते हैं दो हाउस होते हैं। संसद का जो हिस्सा होता है L S, R S and president. तो लोकसभा अपने नियम बनाएगी और राज्यसभा अपने नियम बनाएगी। बात समझ रहे कि नहीं? Is it clear? Each house of the parliament may make rule for regulating subject to the provisions of the constitution, its procedure and the conduct of business. Uh, किसी भी हाउस में काम कैसे होगा, है कि नहीं, कार्रवाइयाँ कैसे होंगी, कितना टाइम किसको दिया जाएगा, कौन सा सदस्य किस बात पे बोलेगा, इसके बारे में जो तय प्रक्रिया है संविधान के अंदर उसके हिसाब से नियम बनाएंगे दोनों houses. Until rules are so made, the rule of procedure and standing order in force immediately before the commencement of this constitution with respect to the legislature of Dominion of India shall have effect in relation to the parliament subject to in such modification adaptations as may be made therein the chairman of the council of state or the speaker of the house of people as the case may be. Now जब तक आपके पास कोई कानून ना हो, कोई रूल ना हो, है ना, कि कहीं लोकसभा कैसे काम करेगी, राज्यसभा कैसे काम करेगी, जब तक आप रूल ना हो आपके पास अवेलेबल, वैसी कंडीशन में जो डोमिनियन ऑफ इंडिया का जो फर्स्ट जब हम बात करेंगे, यानी लेजिस्लेचर था डोमिनियन ऑफ इंडिया का, जो पहले हमारे पास रूल थे, जो रेगुलेशंस थे, जो जिसके माध्यम से पहले कार्रवाइयाँ होती थी, उन्हीं का क्या किया जाएगा विद रेफरेंस टू, यानी लोकसभा की बात होगी तो लोकसभा का जो स्पीकर है वो, और राज्यसभा की बात होगी तो राज्यसभा का चेयरमैन उसके हिसाब से काम करेगा, काम करवाएगा। ये क्लियर है सारे बच्चों को? The president after consultation with the chairman of the council of state and the speaker of the house of the people may make rules as to the procedure with respect to the joint sitting or and the communication between the two houses. देखिए अगर जॉइंट सिटिंग नहीं है तो वैसी कंडीशंस में क्या है, लोकसभा के लिए लोकसभा का जो स्पीकर है वो नियम बनाएगा, रूल बनाएगा, राज्यसभा का जो स्पीकर है राज्यसभा के लिए वो रूल बनाएगा, नियम बनाएगा। लेकिन जॉइंट सिटिंग की जब बात होगी तो उसके लिए क्या है, लोकसभा राज्यसभा के स्पीकर और चेयरमैन से पूछने के बाद, डिस्कस करने के बाद में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उसके लिए क्या बनाएगा, नियम बनाएगा। बात समझ में आ रही है सारे बच्चों को कि नहीं? यहाँ तक क्लियर हुआ या नहीं, जल्दी बताइए आप सारे बच्चे आंसर करिए, सारे बच्चे आंसर करिए, यहाँ तक क्लियर है कि नहीं है? थोड़ा फास्ट, चलो बहुत बढ़िया है। In case of Lok Sabha, Lok Sabha का स्पीकर उसके लिए नियम बनाएगा, कैसे बिजनेस चलेगा उधर, काम चलेगा लोकसभा का वो उसके लिए। और राज्यसभा के केस में राज्यसभा का जो चेयरमैन है वो नियम बनाएगा, रूल बनाएगा। अगर दोनों सदनों की बैठक एक साथ होगी, ज्वाइंट सिटिंग की बात होगी, तो उसके लिए राष्ट्रपति महोदय क्या करेंगे, मैं बेटा वही बता रहा हूँ, रिपीट कर रहा हूँ मैं आपको सारे बच्चों को, वापस से मैं बोल देता हूँ। अदिति बेटा जी सुनो ध्यान से। पहली और इम्पोर्टेंट बात, दोनों हाउस अपने बिजनेस को चलाने के लिए इंडिपेंडेंट, स्वतंत्र रूप से अपने लिए क्या बनाएंगे, नियम बनाएंगे, रूल बनाएंगे। तो लोकसभा के केस में लोकसभा के स्पीकर ऐसा करेगा, राज्यसभा के केस में राज्यसभा का चेयरमैन ऐसा करेगा, यानी नियम बनाएगा, रूल बनाएगा। इन केस अगर कोई नियम, कोई रूल अवेलेबल नहीं है, समझ रहे नहीं, अभी नहीं है, और ऐसा कोई मामला आ जाता है जिसके लिए हमारे पास में कोई नियम नहीं है, रूल नहीं है। अरे भैया साठ, अब देखो पचहत्तर साल में और तीन सौ साल में अंतर है ना, तो तीन सौ साल में जो चीज़ें हुई होंगी तो वो ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड होंगे ना। तो यानी यहाँ पे क्या है, देखो हमारी पार्लियामेंट्री सिस्टम है, पार्लियामेंट्री सिस्टम हमने क्यों लिया, क्योंकि इसके पीछे बड़ी वजह यह है कि हम जो ब्रिटेन की संसदीय प्रणाली है उसके आदी हो गए थे। यानी हमारे यहाँ पे किसने रूल किया तीन सौ साल तक, तीन सौ साल तक रूल किया ब्रिटिश ने। अब ब्रिटिश ने किया तो हम उसके आदी हो गए, उसकी व्यवस्थाओं के, कैसे चलती हैं, कैसे काम होता है, कैसे कानून बनते हैं, मतलब हमको पूरी आदत हो गई, समझ रहे नहीं, और वो हमारे व्यवहार में भी आ गई। और अब इसको बदलना, इसको चेंज करना, ये बड़ा मुश्किल काम था। तो दीज वर द रीजन जिनकी वजह से हमने क्या किया, पार्लियामेंट्री सिस्टम को फॉलो किया। तो पार्लियामेंट्री सिस्टम में क्या है, अभी हमारे पास किसी भी मैटर के लिए अगर कोई कानून नहीं है, है ना, क्योंकि धीरे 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 हम लोग क्या कर रहे हैं, सारी चीज़ों को इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं, उसमें सीख रहे हैं। तो अगर इन केस हमारे पास किसी मैटर पे कोई रूल नहीं है, किसी बिजनेस को, किसी काम को करने के लिए लोकसभा राज्यसभा में हमारे पास कोई नियम नहीं है, तो वैसी कंडीशन में हम जो डोमिनियन ऑफ इंडिया की बात करेंगे, यानी ब्रिटिश राज्य के अधीन जो हमको नियम मिले, ब्रिटिश ने जो कोई कानून बनाया उस मैटर पे, हम उसका क्या करेंगे, रेफरेंस लेंगे, यानी वहां से हम काम कर सकते हैं अगर वो समुचित प्रतीत होता है तो। ये बताया था सेकंड पॉइंट में अदिति। इसके अलावा ज्वाइंट सिटिंग की जब बात होगी, जब बात होगी किसकी, ज्वाइंट सिटिंग की, तो वैसी कंडीशन में लोकसभा राज्यसभा के स्पीकर और चेयरमैन से पूछ कर डिस्कस करके राष्ट्रपति महोदय उसके लिए नियम बनाएंगे, रूल बनाएंगे। ये मैंने पढ़ाया था बेटा। Is it clear और नॉट? जब जब आप कुछ, जब जब कोई बच्चा पूछता है तो इससे बड़ा फायदा होता है बाकी बच्चों को। तो आपको एक मेंस का आंसर मिल गया है। अभी मेंस में ये सवाल पूछा गया था कि इंडिया ने पार्लियामेंट्री सिस्टम को क्यों माना, क्यों अपनाया। Is it clear? हाँ, सवाल कोई एक बच्चा पूछता है लेकिन फायदा उसका सब बच्चों को होता है। तो इसलिए पार्लियामेंट्री सिस्टम आपने क्या किया, अपनाया। समझ रहे हैं भाई, हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Now a joint sitting of the two houses of the speaker of the house of the people or in case absence such person as may be determined by rule of procedure shall preside. अगर जॉइंट सिटिंग होती है भाई, दोनों सदनों की क्या होती है, एक साथ मीटिंग होती है, तो उसमें लोकसभा का स्पीकर क्या होगा, प्रिसाइड करेगा, उसकी अध्यक्षता करेगा। और अगर मान लेते हैं लोकसभा का अध्यक्ष वहां पे अध्यक्षता नहीं कर रहा है या वो एब्सेंट है, वैसी कंडीशन में रूल क्या कहता है उसके हिसाब से दूसरा कैंडिडेट अध्यक्ष बनाया जाएगा। तो इसका सीधा मतलब है, नियम ये कहता है कि डिप्टी चेयरमैन होगा लोकसभा का, वो क्या होगा, उसको क्या बनाया जाएगा, अध्यक्ष बनाया जाएगा जॉइंट सिटिंग के अंदर। अगर वो भी नहीं है तो फिर क्या किया जाएगा, वहां पे से फिर वोटिंग करके किसी को एक अध्यक्ष चुन लिया जाएगा। समझ रहे नहीं, राष्ट्रपति की सलाह के साथ। तो ये सब बच्चों को पता होना चाहिए और ये पीटी में पूछा गया है। जॉइंट सिटिंग होगी तो पहले अध्यक्षता प्रेफरेंस किसको, लोकसभा के स्पीकर को, दूसरा प्रेफरेंस किसको, डिप्टी स्पीकर को। अब तीसरा प्रेफरेंस किसको दिया जाएगा, वो आपस में से वोटिंग करके राष्ट्रपति की जिसको सलाह होगी ऐसे व्यक्ति को क्या करेंगे, अध्यक्ष चुन लेंगे, चेयरमैन चुन लेंगे, उसका स्पीकर चुन लेंगे। Is it clear और नॉट? I hope article 118 सब बच्चों को क्लियर हो गया होगा, ऐसा मुझे लग रहा है। आगे चलते हैं हम लोग और दैट इज आर्टिकल 119। सारे बच्चे ध्यान से देखें, सुने अच्छे से। देखिए Regulations by law, procedure and parliament in relation to the financial businesses. अब फाइनेंशियल बिजनेस को यह है, अगर रुपए पैसे संबंधित कोई काम है तो उसके लिए क्या है रूल ऑफ प्रोसीजर और रेगुलेशन क्या है। तो देखो जरा, बहुत बढ़िया मैसरी बच्चे, शाबाश। Parliament may for the purpose of timely completion of the financial business regulate by law procedure and conduct of business in each house of the parliament in relation to the financial matter और to bill for the appropriation of monies out of Consolidated Fund of India if and so far as any provision any law so made is inconsistent with any rule made by the House of the Parliament. सामान्य बात यह है सारे बच्चों को मैं बता दूं कि अगर आपको क्या करना है, फाइनेंशियल बिजनेस जो है, जितना भी रुपए पैसे से संबंधित जो मामला होता है, काम होता है, ठीक है कि नहीं, उसमें कोई संशोधन करना है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकालना है, उसमें कोई कमी करनी है, ये सारा काम एक ही संस्था कर सकती है, एक ही बिजनेस, एक ही ऑर्गेनाइजेशन कर सकता है। ऑर्गेनाइजेशन कहना सही नहीं होगी, तो एक ही क्या है, आ, आ, क्या कह सकते हैं हम लोग, संस्था कह सकते हैं आप, है ना। तो ये पार्लियामेंट के पास ही ताकत होती है, है ना। तो पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, भारत की संसद ही संप्रभु है सारी चीज़ों को करने के लिए। भारत की संसद के पास में शक्ति है, केवल और केवल भारत की संसद के पास, कि वो क्या कर सकती है, किसी भी तरह का कोई फाइनेंशियल बिजनेस है उसमें चाहे पैसा कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से निकालना हो, उसमें रेगुलेशन करना हो, है ना, विनियमन, सारा कुछ कौन कर सकता है, केवल और केवल भारत की संसद। यही इस आर्टिकल के अंदर है। समझ आया सारे बच्चों को कि नहीं? कोई आपसे पूछ ले तो बता देंगे आप। राष्ट्रपति, संसद, सुप्रीम कोर्ट का जज या सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस, कौन ऐसा कर सकता है? तो केवल और केवल भारत की संसद क्या कर सकती है, फाइनेंशियल बिजनेस को रेगुलेट कर सकती है, नियम बना सकती है। Is it clear? Law बना सकती है। बोलो भाई जल्दी, सारे बच्चों को क्लियर है कि नहीं है, जरा बताओ जल्दी से, फास्ट जल्दी आंसर करिए। नाउ इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ, दैट इज आर्टिकल 120। सुनिए ध्यान से सारे बच्चे। Language to be used in the parliament, संसद के जो अंदर है कौन सी भाषा जो है वो बोली जाएगी, किस भाषा का इस्तेमाल किया जाएगा, और इसका आप बिल्कुल भी अन्यथा मतलब ना लें कि वहाँ पे सब सबकी डैश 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 करने के लिए आते हैं, तो ऐसी भाषा का इस्तेमाल वहाँ पे नहीं किया जाएगा। तो सुने ज़रा, एक एक बच्चे को पता हो। The business in the parliament shall be translated in the Hindi और इंग्लिश। पहली और इम्पोर्टेंट बात क्या है, संसद की जो भाषा है, प्राइमरी जो भाषा है, प्राइमरी जो भाषा है, लैंग्वेज है, वो है हिंदी, और इसके अलावा इंग्लिश भी। तो ध्यान रखेंगे संसद की जितनी भी कार्रवाई होती है वो किसमें, हिंदी और इंग्लिश दोनों में होती है, लेकिन प्राथमिक भाषा भाषा जो है वो फर्स्ट कौन सी, हिंदी, और दूसरी आपके पास में इंग्लिश है। Is it clear?
लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट की बात करी जाएगी तो सुप्रीम कोर्ट की जो प्राइमरी भाषा है वो है इंग्लिश और उसके बाद सेकेंडरी हिंदी। तो अभी क्या है, पहले अभी तक की बात करेंगे लगभग एक साल पहले तक की, तो अभी तक जितने भी वर्डिक्ट आते थे सुप्रीम कोर्ट के वो इंग्लिश में ही आते थे, लेकिन अब उसकी कॉपी किसमें आ रही है, हिंदी में भी आ रही है। तो याद रखेंगे संसद की भाषा प्राइमरी कौन सी, हिंदी, और अगर हम बात करेंगे दूसरी तो अंग्रेजी। और सुप्रीम कोर्ट के केस में उल्टा कर दीजिए, इंग्लिश और Hindi. Is it clear? Now, provided that the chairman of the Council of State or Speaker of the House of the People or a person acting as, as the case may be, may permit a member who cannot adequately express himself in Hindi or English to address the House in his mother tongue. तात्पर्य यह है कि संसद की जो कार्रवाई है, संसद का जो कार्य है, बिजनेस है, संचालन है, वो दोनों भाषाओं में होगा, हिंदी और इंग्लिश, लेकिन हिंदी को प्राथमिकता दी जाएगी, दी गई है और इंग्लिश को नहीं दी गई है, यानी कि वो दूसरे नंबर पे, दूसरी कार्यकारी क्या है उसकी भाषा है। Is it clear? लेकिन अगर लोकसभा का स्पीकर और राज्यसभा का चेयरमैन किसी मेंबर को परमिट करे, और वो किस केस में, इन केस ऑफ किसी मेंबर को क्या ना आती हो, ना तो हिंदी प्रॉपर आती हो ना ही इंग्लिश प्रॉपर आती हो, यानी वो अपने आप को एडिक्वेटली एक्सप्रेस ना कर पाए, अपने आप को प्रॉपर तरीके से अभिव्यक्त संसद के अंदर ना कर पाए, अपनी जो बात है वो संसद के अंदर प्रॉपर तरीके से ना रख पाए कि वो क्या कहना चाहता है, तो वैसा वो तब कर सकता है वो अपनी रीजनल लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हुए, यानी वो अपनी क्षेत्रीय भाषा में अपनी बात रख सकता है, अपनी बात कर सकता है, अपने जो विचार हैं वो संसद को अवगत करा सकता है। ये पॉइंट क्लियर हुआ या नहीं हुआ सारे बच्चों को? जल्दी बताओ, सारे बच्चे आंसर करिए फास्ट। Is it clear? जल्दी बताइए सारे बच्चे, जल्दी जल्दी बताइए। और मैं सभी बच्चों को एक बड़ी खुशखबरी दे दूं आपको, है ना, मैं आपको सभी बच्चों को बता दूं कि आपकी जो राष्ट्रभाषा हिंदी है, वो राष्ट्रभाषा हिंदी जो है अभी क्या है, यूनाइटेड नेशंस की यूएनओ की क्या हो गई है, फंक्शनल लैंग्वेज हो गई है। यानी अभी जो है, जो यूनाइटेड नेशंस की जितनी भी जानकारियाँ होंगी, इंफॉर्मेशंस होंगी, वो यूनाइटेड नेशंस की वेबसाइट पे अभी हिंदी में भी आपको अवेलेबल होंगी। तो ये सभी भारतीयों के लिए क्या है, फक्र का विषय है। तो आपको, आप अपने ऊपर, अपनी राष्ट्रभाषा के ऊपर गर्व कर सकते हो। यूनाइटेड नेशंस की हाल ही में लगभग डेढ़ महीने दो महीने इसको हुए हैं, और ये क्या है अभी यूनाइटेड नेशंस की कार्यकारी भाषा बन गई है। यानी यहाँ पे जो भी कार्रवाई होगी यूनाइटेड नेशंस की वो, वो हिंदी में भी होगी, उसकी सूचनाएँ आपको हिंदी में भी अवेलेबल होंगी। क्लियर है सब बच्चों को कि नहीं? ये अतिरिक्त जानकारी थी, लेकिन ये आर्टिकल 120 का पार्ट नहीं है। नाउ Unless parliament by law otherwise provide, this article shall after the expiration of period of 15 years from the commencement of this constitution have effect as if the word or in English were omitted therein. संसद के पास अधिकार है कि संसद अगर चाहे तो 15 साल बीतने के बाद में वो क्या कर सकती है, ये जो और वर्ड है इसको हटा सकती है। यानी जो लिखा है आपके पास में हिंदी और इंग्लिश, या तो केवल हिंदी कर सकते हैं या केवल इंग्लिश कर सकते हैं। पंद्रह साल बाद ऐसा कर सकता है। ओबियसली बात है, तो हम क्या करेंगे अब, क्योंकि हटाना संभव नहीं है। ये जो इंग्लिश है अभी क्या है, वर्ल्ड वाइड लैंग्वेज हो गई है, है ना, जॉब क्रिएशन की भाषा हो गई, सारी चीज़ें इसी में होती है, समझ रहे नहीं। तो ये अभी हटाना क्या है, संभव नहीं है। लेकिन संसद के पास अधिकार था और है भी कि ये जो और वर्ड है हिंदी और इंग्लिश जो है वो हटा सकती है। अंडरस्टैंड और नॉट, आफ्टर फिफ्टीन ईयर्स, पंद्रह साल बीतने के बाद। तो गाइज ये था पूरा का पूरा आपके आर्टिकल 113 से लेकर के 120 तक। आप इसको रिवाइज करना अच्छे से, जहाँ पे दिक्कत लगती है, जो चीज़ें नहीं समझ आती है पूछ लेना। शाम को मिलेंगे, शाम को सारे बच्चों की प्रेजेंस मुझे चाहिए। शाम की सात बजे की क्लास में एमसीक्यूज़ की मैं, आप सुबह की क्लास स्किप कर सकते हो लेकिन शाम की बिल्कुल मत करना। वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, आपको आपको पढ़ना ही पड़ेगा, राइट। अपना ध्यान रखें, खूब मेहनत करें। बाकी मिलेंगे शाम को सात बजे। Thank you so much.